मैं इनवाइट करना चाहता हूँ Dr Anand Bajpai जी को।
यस चलिए स्ट्रेट टॉपिक पे बात करते हैं। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो, आईएमसी का business plan same plan throughout India, yes और नो? यस। प्लान में कोई ऐसा तो नहीं कि आसाम में कुछ और है, पंजाब में कुछ और है, महाराष्ट्र में कुछ और, गुजरात में कुछ और, केरला में कुछ और है, ऐसा कुछ है? नो। प्रोडक्ट्स ऐसा कुछ है कि पंजाब हरियाणा वालों को कुछ प्रायोरिटीज या कुछ प्राथमिकता दी जाती है, ऐसा कुछ है? नहीं। ऐसा कुछ है कि बॉम्बे वालों को कुछ स्पेशल प्रोडक्ट भेजे जाते हैं? नहीं। तीसरा, मैनेजमेंट, ऐसा कुछ है कि पंजाब हरियाणा के लिए मैनेजमेंट अलग है, महाराष्ट्र के लिए अलग है, बिहार के लिए अलग है और उत्तर प्रदेश के लिए अलग है? सब कुछ सेम है? हाँ जी, everything same. Pay out, pay out same है? कौन बोला? खड़े हो जाओ, खड़े, एक बार, एक बार खड़े हो जाओ। हाँ, एक बार ताली हो जाए हमारे गगन जी के लिए। नहीं, मेरी दुआ है कि सबके सेम हो जाए, बिल्कुल। हाँ जी, अब कौन बोलता है सेम? सवाल है कि why pay out same, plan same, product same, why the pay out is different? ये सोचना पड़ेगा आप लोग को। सब कुछ, सब कुछ इक्वल प्लेटफॉर्म सबको मिला है, मगर पे आउट सबके अलग है। एक बंदा चार हजार के लाले है उसके, और एक बंदा चालीस लाख महीना कमाता है। हाँ, ताली हो जाए, चालीस लाख रुपए महीना। तो आज मैं यही बात पे, ये यही मेरा टॉपिक है कि ऐसा क्यों है, ऐसा भेदभाव क्यों है, क्यों है कि ये फ्रंट रो वाले लग्जरी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं, मतलब कहते हैं ना फाइनेंशियल फ्रीडम वगैरह अचीव कर चुके हैं, और बाकी क्यों नहीं? क्योंकि हम लोग जब मार्केट में जाते हैं, ऐसे कई लोग आपको मिलते हैं कि सर मैं पिछले पांच साल से आईएमसी कर रहा हूं लेकिन पैसा नहीं है। हमको भी बहुत लोग मिलते हैं, कई चेयरमैन जो हमको छोड़ जाते हैं, फिर फेसबुक पे हमको कमेंट्स करते हैं आईएमसी के प्लान में पैसा नहीं है। आईएमसी के प्लान में पैसा अगर नहीं होता तो क्या एक करोड़ पांच लाख का आरएबी आता? नहीं आता। अगर आईएमसी के प्लान में पैसा नहीं होता तो क्या चालीस लाख महीना आता? नो। यानी कि आईएमसी के प्लान में पैसा है, तुझे पैसा निकालना नहीं आता, राइट? यानी कि कमी किसमें है? तुम्हारे में। आईएमसी में कोई कमी नहीं है, क्योंकि अगर पैसा नहीं होता तो यहां आज जितने लोग बैठे हैं किसी के पास पैसा नहीं आ रहा होता। तो हमको समझना पड़ेगा, तो ये जो गेम है, ये जो पे आउट्स का गेम है, ये कहां पे हम लोग आके डिफर करते हैं? ये जितने लोग फ्रंट रो में बैठे हैं, प्रेसिडेंट्स, क्राउन प्रेसिडेंट्स, ये लोग ऐसा क्या कर रहे हैं जो बाकी लोग क्यों नहीं करते, या क्या फर्क है? मैं कोशिश करूंगा आपको थोड़ा बेसिक्स आपको समझा पाऊं। हमको समझना पड़ेगा कि डायरेक्ट सेलिंग या नेटवर्क मार्केटिंग में लोग आते किस लिए हैं। ये आपको पहले बेसिक कहते हैं ना, क्योंकि यहां कई डॉक्टर्स भी बैठे हैं, आपको समझना पड़ेगा कि हम लोग को बीमारी, हम लोग जितनी दवाइयां दे रहे हैं, हम सिर्फ दवाइयों को सप्रेस करने के लिए दे रहे हैं। हमको दवाई देने से पहले ये समझना पड़ेगा कि बीमारी की जो उपज है या जितनी भी डिजीज है, 97% जो डिजीज है वो हमारी मन से उत्पन्न हुई, जिसको कहते हैं साइकोसोमैटिक, मनोशारीरिक, यानी कि सब कुछ यहां से शुरुआत होता है। हमको समझना पड़ेगा, हम कोई सेल्समैन यहां बनने नहीं आए, हमको समझना पड़ेगा कि हम जब हमारे कस्टमर के पास जा रहे हैं तो वो उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, हमें उसकी नीड, उसके इंटरेस्ट, उनके कंसर्न और उसकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से काम करना है, राइट? उसकी नीड, उसकी इंटरेस्ट, उसका कंसर्न और उसके एक्सपेक्टेशंस के लिए काम करना है। तो हमको समझना पड़ेगा 51% आप लोगों को भी देख लो, जितने लोग यहां बैठे हुए, जितने भी लोग, हम लोग जब आईएमसी में आए थे, हम लोग क्या सोचकर आए थे कि सरदार बहुत खुश होगा? क्या सोचकर आए थे ओझा जी? क्या सोचकर आए थे आपके कितना मेरे को मिल जाए तो चलेगा? कितना आपका जब टारगेट क्या था, जब आप आईएमसी जब शुरुआत कर रहे होंगे, आपके दिमाग में क्या फिगर रही होगी कि मेरे को इतना मिल जाए तो मेरा काम चलेगा? बीस पच्चीस हजार रुपये। हाँ जी अख्तर जी, आपका क्या था, आपका कितना चलेगा, कितना मेरे को आ जाए तो काम चल जाएगा, दाल रोटी चल जाए। हाँ जी कुणाल जी, आपका क्या लगता है? चालीस पचास है। प्रेम जी दो ढाई लाख के लिए आया था। यानी कि आपको ये, ये समझना पड़ेगा हमको कि ज्यादातर हमने कहा ना 51%, बहुत 50%, मोर देन 50% का जो रेशियो है ये किसके लिए आ रहा है? एक्स्ट्रा इनकम। एक्स्ट्रा इनकम यानी कि एक्स्ट्रा, आज हम लोग सभी को एक्स्ट्रा अगर कुछ होता है ना, हम सबको बहुत मजा आता है। और एक्स्ट्रा इनकम हमेशा तुम्हारी जो ऑनगोइंग इनकम से हमेशा कम होती है। आज अगर एक व्यक्ति दस हजार कमा रहा है तो उसके लाइफ में दो हजार अगर यदि कहीं से दो हजार एक्स्ट्रा मिल जाए तो वो रात को वॉचमैन ही तक करने को तैयार हो जाता है। एक्स्ट्रा इनकम, ट्यूशंस पढ़ाते हैं लोग, आज स्टूडेंट लोग जितने भी जाते हैं कॉलेज में, आज एक्स्ट्रा ट्यूशंस क्यों देते हैं? एक्स्ट्रा इनकम के लिए, पॉकेट मनी के लिए। आज लड़के लोग कॉलेज जा रहे हैं, गर्लफ्रेंड को पिक्चर दिखानी है, कॉफी पिलानी है, पॉकेट मनी से पूरा नहीं होता तो कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा ट्यूशन, एक्स्ट्रा क्लासेस वगैरह करवाते हैं। Extra and extra is always small. अब समझो इस बात को, यानी कि हम जब किसी प्रोस्पेक्ट के पास जाते हैं, हम जब प्लान दिखाते हैं, आपको जब एक्स्ट्रा इनकम की जब बात करते हैं ना, आप लोग कहां पे गलती करते हो मैं आपको बताता हूं। हम क्या करते हैं, हम अपने अप्लायंस के स्टेटमेंट लेकर जाते हैं। आज सामने वाले की मेंटालिटी समझो, आज एक स्टूडेंट है, उसकी ज़रूरत मात्र दो से ढाई हज़ार रुपए एक्स्ट्रा की है। उसको आप दो से ढाई हज़ार का ही प्लान बताओ। आज अगर एक हाउस वाइफ है, हाउस वाइफ की नीड क्या होती है कि बस एक हाथ दो साड़ी, एक हाथ दो साड़ी मैं अपने पैसों से खर्चा कर, मतलब क्योंकि हस्बैंड से मांगती रहती है, हस्बैंड दे नहीं पाता है, तो चलो अपने पैसों से कुछ अगर मैं कर लूँ तो एक हाथ दो साड़ी के लिए इट्स मोर देन इनफ. दो से पाँच हज़ार का प्लान ही हमको लगाना है। हम क्या बताते हैं, हम तो जब प्लान लगाते पहले दिन ही उसको मर्सिडीज ऑडी, अपलाइन का स्टेटमेंट, ये देख मेरे अपलाइन का स्टेटमेंट चालीस लाख रुपया। और जैसा डीएन सिंह ने कहा कोई विश्वास नहीं करेगा, करेगा कोई विश्वास चालीस लाख रुपया? नहीं, क्योंकि सिस्टम का हिस्सा नहीं है। क्योंकि उसने इतने सालों पढ़ाई करके, बारह पंद्रह साल पढ़ाई करके डिग्री ली है और उसकी सोच दस से पंद्रह हजार से बीस हजार नौकरी की है। उसको पता है कि बीस हजार के लिए मुझे दस बारह साल डालने हैं, मुझे समय भी लगाना है, मुझे पैसा भी लगाना है, और तब जाके मैं पंद्रह से बीस हजार की नौकरी पाऊँगा। और यहाँ आप लोग जाते हो मार्केट में, तुझे कुछ नहीं करना, तू सिर्फ ज्वाइनिंग लगा, तुझे एक साल में तेरे दरवाजे पे मर्सिडीज खड़ी होगी। बस यहीं पे आप डिस्कनेक्ट हो जाते हो, यहीं पे डिस्कनेक्ट हो जाते हो। Extra income, work on the extra statements वगैरह लेके घूमना, लाखों रुपए की इनकम बताना, टोटली रॉन्ग। एक्स्ट्रा इनकम का, और एक्स्ट्रा इनकम हमेशा उसकी इनकम से कम ही होती है। ये फर्स्ट गलती हम लोग करते हैं लाखों की बात करके, इसीलिए लोग हमारे पे विश्वास नहीं करते, राइट। हम लोग बोलते हैं ना हमारे, अरे मेरे अपलाइन को देख मर्सिडीज, मेरे अपलाइन को देख दो करोड़ रुपया आ रहा है, तुरंत डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तुरंत डिस्कनेक्ट हो जाएगा। क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग में हमको सबसे पहला चीज कनेक्शन लगाना है। कनेक्ट, आपके मोबाइल में कितना भी डेटा है दूसरे मोबाइल में जा नहीं सकता जब तक आप उस दोनों मोबाइल को कनेक्ट नहीं करते हो। सेम वे में आपको आपके कस्टमर से भी पहले मानसिक तौर पे कनेक्शन लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब आप पहली बार किसी को जाते हो प्लान दिखाने के लिए, फर्स्ट टाइम किसी को प्रोस्पेक्टिंग करने जाते हो, प्रोस्पेक्ट हमेशा आपके प्रति नेगेटिव ही होता है। उसको पता है कि ये जरूर कुछ टोपी लगाने को आ रहा है मुझे, ये जरूर कुछ माल चेपने आ रहा है मुझे, यानी कि हमारे प्रति उसकी फीलिंग टोटली नेगेटिव, जिसको कहते हैं ना उसका दिमाग पहले ही क्लोज्ड है। तो हमको, हम बोलते हैं ना अपने अप्लायंस को, आज मैं जाके दो लोगों की क्लोजिंग करके आऊँगा। अरे आप क्या क्लोजिंग करोगे, वो पहले से ही दिमाग से क्लोज्ड है। तो क्लोजिंग की टेक्निक नहीं सीखनी है आपको, ओपनिंग की टेक्निक सीखनी है, क्योंकि उसका दिमाग बंद है, आपके प्रति नेगेटिव है कि यह बंदा मुझे आ रहा है, जरूर कुछ टोपी लगाने को आ रहा है मुझे। तो आपको क्लोजिंग नहीं, ओपनिंग स्किल्स को सीखना है कि कैसे मैं उससे कनेक्शन लगा पाऊँगा। ये टेक्निक आपको सीखना है। अभी अख्तर जी ने बताया ना, you have to learn the invitation techniques, prospecting techniques, ये आपको सीखना पड़ेगा, राइट। तो सबसे पहला, नेटवर्क में कभी भी बड़ी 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 बात मत करो। फर्स्ट फोकस एक्स्ट्रा इनकम, क्योंकि सबसे बड़ा चंक 51% एक्स्ट्रा इनकम। तो एक्स्ट्रा इनकम यानी कि पहली बार कभी भी लाखों की बात आप मत करिए। यस, Why do people get motivated? हम लोग जाते हैं ना सेमिनार्स में, वंदे मातरम, इनकलाब जिंदाबाद, बड़ी बड़ी बातें, इतना मोटिवेट, हम लोग इतना प्रेशर, इतना पंप भर डालते हैं उसके लिए, मोटिवेट करते रहते हैं उसको। लेकिन वो भी बोलता है सर दो महीने में क्राउन प्रेसिडेंट, दो महीने में आप देखो खाली धमाल कर दूँगा मैं। लेकिन तीसरे महीने वो सिस्टम से बाहर। वाई वाई यही होता है ना। आपको जब कोई नया बंदा मिलता है, आप उसकी एनर्जी, उसकी बॉडी लैंग्वेज को देखकर लगा भाई अब मेरा अगला क्राउन प्रेसिडेंट आ गया। लेकिन कुछ दिनों बाद वो सिस्टम को छोड़ देता है। वाई? हमको समझना पड़ेगा। बातें बड़ी बड़ी लेकिन एक्शन नहीं ले पाता है। और अभी अख्तर जी ने बताया ना एक्शन, क्यों क्यों नहीं ले पाता एक्शन, ये हमको समझना पड़ेगा। क्योंकि बदलाव सब चाहते हैं, बदलना कोई नहीं चाहता, राइट? बदलाव हम सब चाहते हैं लेकिन बदलना कोई नहीं चाहता है। यस, एक्शन, एक्शन का मतलब क्या है? एक्शन का मतलब चेंज, परिवर्तन ही संसार का, यस, परिवर्तन ही संसार का नियम हमको समझना पड़ेगा कि एक्शन मींस चेंज और चेंज का मतलब है ट्रबल। अगर आपने कोई निर्णय लेके एक्शन में लाने की विचार किया है आपने, तो सबसे पहले आपको बहुत सारी मुसीबतों का सामना पड़े, करना पड़ेगा। जितने लोगों ने आज यहाँ सभी लोग चेयरमैन साहब, आप याद करिए आपने जब भी इस बिजनेस की शुरुआत किया होगा, आपको भी लोगों ने बहुत सारी तकलीफों का सामना आप सबको करना पड़ा होगा, है ना? सभी लोग या जितने बैठे, चाहे डॉक्टर्स हो, हमारे बीच कई सारे डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, सभी लोगों का बहुत सारा मजाक उड़ाना पड़ा। इसीलिए लोग बदलना नहीं चाहते, क्योंकि लोग बदलने के लिए आपको कहीं ना कहीं तकलीफ उठानी पड़ेगी। डॉक्टर्स, मेरी भी बात करूँ तो मेरी भी कहानी कई लोग जानते हैं वैसे तो, तो कई लोग मुझे भी चिढ़ाते थे, तुलसी बाबा, हाँ मेरा नाम फेमस है मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में, मेरे डॉक्टर्स ग्रुप में, कुछ भी डालूँगा तुलसी बाबा की जय हो, और तुलसी बाबा क्या चल रहा है, तो ये ये तो चलता रहेगा ट्रबल। इसीलिए लोग वो कहते हैं ना दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, that is the reason, that is the reason हम बदलना नहीं चाहते हैं। बातें बड़ी बड़ी करेंगे अप्लायंस के साथ में, लेकिन बदलना नहीं चाहते, क्योंकि उसका मतलब होता है अगर मैं बदलना चाहता हूँ सबसे पहले मुझे कुछ ट्रबल होगी। बदलाव का मतलब है दर्द। वजन कम सबको करना है, है ना? वजन आप देखो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को सबसे ज्यादा रेजोल्यूशंस बनते हैं। एक तारीख से पार्क देखो आप एक और पाँच जनवरी तक, पांच, ये जो पाँच दिन का समय है ना, आप देखो सारे पार्क भरे भरे रहते हैं। इकतीस तारीख को रेजोल्यूशन बनते हैं, लेकिन छह तारीख आते आते फिर पार्क खाली, क्योंकि लोग उठ के जोश में ट्रैक सूट वगैरह सब कुछ पहन लेते हैं, साल साल भर की जिम की मेंबरशिप ले लेते हैं इस उम्मीद से कि साल भर जिम जाऊँगा, लेकिन चार दिन पाँच दिन कसरत करते ही गया क्योंकि पेन बदलाव सब चाहते हैं, बदलना कोई नहीं चाहता। क्योंकि बदलाव का मतलब है दर्द। लेकिन मैं आपको एक आज बहुत बड़ा एग्जांपल दूँगा दर्द पे। साइंस ये बोलता है, साइंस ये बोलता है कि इंसान, मानव शरीर जो दर्द सह सकता है, उसकी जो यूनिट्स मापी गई है 50 सॉरी 45 डेल्स 45 डेल्स ये यूनिट ऑफ़ पेन है। 45 डेल्स से ज़्यादा कोई मनुष्य दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता। यदि इससे ऊपर आपको दर्द मिला, आपकी मौत निश्चित है। ये साइंस बोलता है, विज्ञान बोलता है। लेकिन ये धरती पर जितने लोग, जितनी महिलाएँ स्पेशली महिलाओं ने ही पहले साइंस को झुटला दिया है। क्योंकि जब महिला एक बच्चे को जन्म देती है, क्या आपको पता है उसका पेन लिमिट क्या होता है? विज्ञान की सोच के परे है 57 डेल्स सत्तावन 45 में इंसान मर सकता है। एक माँ जब बच्चे को जन्म देती है 57 डेल्स यूनिट पेन बर्दाश्त करके बच्चे को पैदा करती है, विज्ञान को झुठलाती है। 57 डेल्स का मतलब शायद आपको अभी इतना नहीं पता है। फ्रैक्चर कितने लोगों को आज तक हुआ है? फ्रैक्चर फ्रैक्चर है ना? आपको याद करो, आपको जब फ्रैक्चर हुआ होगा, एक छोटा फ्रैक्चर, आपको कमर में छोटा फ्रैक्चर, आप चल नहीं पा रहे होंगे। 57 डेल्स का मतलब होता है 20 फ्रैक्चर अपने शरीर में। 20 फ्रैक्चर्स के बराबर का पेन एक महिला झेलती है जब वो बच्चे को जन्म देती है। इसीलिए कहावत आई है, सफलता दर्द की कोख से जन्म लेती है। राइट? इसीलिए यह मुहावरा आया है कि सफलता दर्द की कोख से जन्म लेती है, क्योंकि महिलाओं ने बच्चे को जन्म देके यह प्रूव किया है कि विज्ञान ठीक है, लेकिन हम मनुष्य विज्ञान को भी चैलेंज कर सकते हैं। तो इसकी मिसाल सारी महिलाएँ और आईएमसी भी वुमेन एम्पावरमेंट को बहुत बड़े लेवल पे बढ़ावा देती है। उनके लिए भी एक बार ज़बरदस्त ताली हो जाए, एकदम ज़बरदस्त, बिल्कुल। चेंज मीन सैक्रिफाइस नहीं, मुझे तो क्या आदत है ना, मेरी बीवी को, मेरी बेटी को तो जब तक मेरी शक्ल नहीं देखेंगे ना तो मेरे को तो रात को घर जाना ही पड़ेगा। दिन भर तो मैं कहीं भी चला जाऊँ, लेकिन रात को तो मेरे को मेरे घर ही जाना पड़ेगा। बदलाव क्यों नहीं करना चाहता? आप देखो कितने लोग आपकी टीम वाले बोलते होंगे, कोई बाहर नहीं जाएगा, कंफर्ट जोन, अपना शहर छोड़ के बाहर नहीं जाना चाहते। जो भी बड़ी करामाती है वहीं उसी शहर में, अगर आप दिल्ली के हो, दिल्ली से बाहर नहीं काम कर रहे हो, मुंबई मुंबई से बाहर नहीं। लेकिन जितने लीडर्स बैठे हैं यहाँ पे, ये ओपन सबको, सबके लिए है। जितने भी लीडर्स का जो बड़ा बड़ा काम या बड़े में इनकी ग्रोथ हुई है, अपने शहरों और अपने राज्यों से बाहर उनका सबसे ज़्यादा बड़ा बिज़नेस होगा। राइट?
तो आपको समझना पड़ेगा, सेक्रीफाइस तो करना पड़ेगा। और ये सेक्रीफाइस दोनों तरफ से होता है। आपको क्या लगता है कि आप जाते हो फील्ड पे केवल आप सेक्रीफाइस करते हो? नहीं, आपका परिवार भी आपके लिए सेक्रीफाइस करता है। 20 दिन 25 दिन आप जब बाहर रहते हो, आपका परिवार भी उतना ही हकदार, उतना ही सेक्रीफाइस करता है। इसीलिए ज्यादातर लोग कहते हैं ना, परिवर्तन से डरते हैं। कहा ना कि बदलाव सब चाहते हैं, अच्छा होना चाहिए, आईएमसी में यह होना चाहिए, वो होना चाहिए, लेकिन बदलना कोई नहीं चाहता। आईएमसी जब एक छोटा सा रूल बदलती है तो हम लोग इतना सारा गैदरिंग करके बहुत कुछ उल्टा पलटा बोलते हैं। बदलाव हम सब चाहते हैं कि नहीं ये सर ये होना चाहिए, आईएमसी को यह बताओ, मैनेजमेंट को यह बताइए, लेकिन हम खुद पहले बदलाव नहीं करते। हमको खुद कहा जाता है कि ड्रेस कोड में आइए, सबसे पहली चीज, हम छोटी चीज हम खुद बदलना नहीं चाहते, राइट? तो हमको समझना पड़ेगा ये परिभाषा, सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। एंड चेंज मींस रिस्क. आज जो भी दुनिया में बड़ा बिजनेसमैन, जो भी अरबपति खरबपति मिलियनेयर बिलियनर बने हैं, रिस्क सबने उठाया होगा। ऐसा कोई है बिजनेसमैन जिसने कभी रिस्क नहीं उठाया? किसकी कहानी आप मेरे को बता नहीं सकते। यदि आप ऐसे किसी व्यक्ति को जानते हो जो ऐसा बोलता है आपको कि मैंने लाइफ में कभी भी लॉस नहीं किया, मैंने जिंदगी में कभी कोई रिस्क नहीं उठाया, आज मेरी बात गांठ बांध लो, ऐसे आदमी से आप 100 फुट दूरी बना लेना, 100 फुट दूरी। क्योंकि जिसने लाइफ में कभी रिस्क ही नहीं उठाया, जिसने लाइफ में कभी फेलियर ही नहीं देखा, आपको लगता है कभी जिंदगी में सफल हो पाएगा? तो ऐसे आदमी जब भी बोले कि मैंने लाइफ में कभी फेलियर देखा नहीं है, मैंने जिंदगी में कभी कोई लॉस नहीं किया, अगर लॉस नहीं किया मतलब उसने कभी ट्राई भी नहीं किया या लाइफ में कभी भी कोई रिस्क नहीं उठाया। यहां पे भी आपको थोड़ा बहुत रिस्क उठाना पड़ेगा। अगर डॉक्टर है तो अपनी क्लिनिक को छोड़ के अपनी प्रैक्टिस को थोड़ा बहुत दांव पे लगाने का रिस्क। अगर आप कोई जनरल स्टोर वाले हो तो स्टोर छोड़ के कहीं आपको प्रोस्पेक्टिंग करने के लिए गल्ला, गल्ला का जो मोह माया है उसको थोड़ा दूर आपको करना पड़ेगा। हर एक बंदे को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, राइट? तो आपको रिस्क हर बिजनेस में है, दुनिया में बिना रिस्क किए आप सफल नहीं हो सकते हो। दूसरा, आज जमाना हमको समझना पड़ेगा कि हम नेटवर्क में, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं कि आज जमाना किस चीज का है। क्या लिखा मैंने? एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस, ये हम लोग बोलते हैं ना, या बोलते हो कि नहीं हमेशा, ग्राहक भगवान होता है, customer is king. Twenty first century is the century of experience sector. चाय हम लोग सब पीते हैं ना सड़क पे, मुंबई वाले सब कटिंग चाय पीने के आदी है, बाकी लोग भी कितने की मिलती सड़क पे चाय? छह रुपया, सात रुपया, पांच रुपया। रामविलास हिंदू होटल कितने की मिलेगी? पंद्रह से बीस से पच्चीस रुपया। CCD, Cafe Coffee Day and Costa Coffee कितने की? डेढ़ सौ से दो सौ। और ताज हयात कितने की मिलती है?
500 प्लस मानते सब लोग ये? 500 प्लस क्या बदला? यहाँ बदल बदल क्या रहा है? चाय की पत्ती? चाय की पत्ती बदली? चाहे आप सड़क पे चाय पी रहे हो, कैफ़े कॉफ़ी डे में, टी विला में, कॉस्टा कॉस्टा कॉफ़ी, कहीं भी चाय पी रहे हो, कहीं भी चाय पत्ती बदल रही है, चाय पत्ती वही होगी शायद। दूध बदल रहा है? नहीं। बदला तो सिर्फ़ एक्सपीरियंस। जब आप ताज में जाते हो, ताज में क्यों व्यक्ति पाँच सौ रुपए देने को तैयार हो जाता है? क्यों व्यक्ति देने को? क्योंकि जब ताज में घुसते हैं, आप देखो उनका एक्सपीरियंस, घुसते ही बॉस क्या बात है, अंदर जाते ही यस सर प्लीज़, आपको टीका वीका लगा के, आप देखो जितने लोग ताज गए होंगे, आते ही आपको टीका हार वार, अरे बाप रे बाप को लगता है कहाँ आ गया मैं, साला सड़क पे मुझे कुत्ता नहीं पूछता, और यहाँ तो बाकायदा मुझे एकदम एकदम टीका वीका लगाया जा रहा है, आरती वारती उतारा जा रहा है। फिर दो सुंदर लड़कियाँ आपको एकदम अकंपनी करेंगी, yes sir please, how can I help you, तो बताओ, अपने को तो अंग्रेज़ी आती नहीं है, यस यस कुछ ना कुछ बोल के फिर भी आप लोग मैनेज करते हो, बोले क्या बात है साला, पैसा तो इधर ही वसूल हो गया, पैसा तो साला इधर ही वसूल हो गया, अभी तो पता नहीं जो बिल आएगा साला देख लेंगे हम लोग, है ना, वसूल हो जाता है एक्सपीरियंस आपका, आप समझे एक्सपीरियंस समझो। उसके बाद अंदर जाते हो, यस आपको इतना बड़ा हैंडसम सा स्मार्ट बंदा आता है, yes sir how can I help you, उसका सूट बूट देख के साला हमको साला लगता है पता नहीं कहाँ से आ गया ये, अपनी हालत देखते साला इतना बढ़िया एकदम साला पॉश आदमी आ गया है, वो बेचारा चाय, फिर तो हम लोग देखो ताज में चाय भी हम खुद ही बनाते हैं, नहीं नहीं ठीक है आप रखिए, पांच सौ रुपया देने के बाद भी चाय हम खुद बनाते हैं। आप देखो क्यों वहाँ का एम्बियंस आपको इंप्रेस करता है। चाय महँगी नहीं है, चाय देखो, चाय सब, चाय सब कुछ सेम है, क्या बदला सब जगह? एक्सपीरियंस आपका बदलता है। दब क्योंकि अभी तक सस्ता महँगा हमारे, हम लोग बोलते हैं ना सर आपके प्रोडक्ट्स बहुत महँगे हैं, प्रोडक्ट्स बहुत महँगे हैं, बाबा जी के बहुत सस्ते हैं, उस कंपनी के बहुत सस्ते हैं, सस्ता महँगा सब यहाँ पे है। चाय वही छह रुपए की आप सड़क पे पी रहे हो, वही चाय पांच सौ रुपया ताज में दे के आ रहे हो, हँसते हँसते खुद बना के चाय पी के आ रहे हो, पांच सौ रुपए दे के भी आ रहे हो, क्या बदला? एक्सपीरियंस। यानी कि आप जब कस्टमर को ज्वाइन करते हो आपका सिर्फ एक्सपीरियंस बदलना चाहिए। कैसे ये लोग, ये लोग जो फ्रंट रो में बैठे हैं, ये लोग कैसा प्लान दिखा रहे हैं, ये लोग किन बातों को हिट कर रहे हैं, ये आपको सीखना पड़ेगा। क्योंकि प्लान सबको ही दिखा रहा है लेकिन सबको पैसा नहीं आ रहा है। तो ये जो फ्रंट में बैठे हैं ये लोग कैसा प्लान दिखा रहे हैं, ये लोग क्या बातें बताते हैं, वो आपको समझना पड़ेगा, राइट? क्योंकि सस्ता महँगा, हम लोग बस सस्ते महँगे में फंसे रहते हैं। सर वो कंपनी का सस्ता है, वो महँगा है। अरे चाय का ही एग्जांपल समझ लो, सस्ता महँगा कुछ नहीं होता। नैनो दो लाख की, मर्सिडीज पैंसठ लाख की, रोल्स रॉयस सात करोड़ की, चार चक्का गाड़ी सब सब है। तो सात करोड़ की रोल्स रॉयस लेने वाला बेवकूफ लग रहा है? क्या बदलता है वहाँ पे?
एक्सपीरियंस। आप वो गाड़ियों में बैठ के खाली देखो, पता चल जाएगा उस व्यक्ति ने सात करोड़ क्यों दिया। हम बोलते साला पागल है, सात करोड़, साला इससे तो अच्छा इनोवा ले लेता, कितना पैसा बच जाता। आप समझो, ये ये यही बात है। Again it is all about experience, it is all about experience. आप अपने कस्टमर को कैसा फील करवाते हो जब आप प्लान देते हो। जैसे आज मदान जी ने कहा कि अपने फायदे की बात मत बताओ। हम बोलते हैं ना, यार थोड़ा कर लेगा तो मेरा भी कुछ भला हो जाएगा, तू करेगा तो मेरा भला हो जाएगा। और इतिहास गवाह है, भला अगर आपका होता होगा तो तो जिंदगी में नहीं करेगा वो। ये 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 आपकी मेंटेलिटी है। अगर उसको पता चल गया कि मेरे काम करने से इसका भला हो रहा है, वो जिंदगी में काम नहीं करेगा। बिल्कुल आपके नीचे कई लोग होंगे, इसलिए बिजनेस वॉल्यूम को रोकते होंगे। अच्छा ये मेरे करने से इसको क्राउन प्रेसिडेंट बनने वाला, बिल्कुल वॉल्यूम नहीं डालूंगा। ये सर ये ये कहानी है। तो आपको समझना पड़ेगा अगेन एक्सपीरियंस, या आप अपने टीम के साथ में किस प्रकार का एक्सपीरियंस, कैसा फीलिंग, कैसी फैमिली एटमॉस्फेयर आप देते हो। It's all about experience. हाँ, ओवर ज्ञान, ओवर ज्ञान। कई लोग बोलते हैं ना, ये सर्टिफिकेट दिखाओ, वो सर्टिफिकेट, ये दिखाओ, ये दिखाओ, कंपनी के एचएससीसी पे है कि नहीं, दुनिया भर का ज्ञान, ये ये लाओ, वो लाओ, वो लाओ, दुनिया भर का ज्ञान। काम धाम आप देखो जितने, क्योंकि ये मैं हमेशा एक सेमिनार में जितने लोग मुझे सुनते हैं हमेशा बोलता हूं कि जो लाइफ में कम पढ़ा लिखा है ना, उसकी लाइफ में बहुत कम कंफ्यूजन है। जो थोड़ा बहुत पढ़ गया है उसकी लाइफ में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन, और जो साला बहुत पढ़ गया उसके लाइफ में कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, बहुत कंफ्यूजन है। क्योंकि आपकी लाइफ में जितने भी ये उल जलूल सवाल है ना, कौन पूछता होगा? ये सब पढ़े लिखे लोग पूछते हैं। डब्ल्यू एच ओ का है, जो पढ़ा लिखा नहीं है उसको साला पता ही नहीं डब्ल्यू एच ओ क्या है। ये तुलसी डालने से तुम्हारा थर्मोकोल कैसे गलता है, समझाओ मेरे को। ये पढ़ा लिखा ही पूछेगा क्या केमिकल फॉर्मूला है उसका, ये एलोवेरा में बीटाडीन क्यों डालते हैं, कैसा केमिकल फॉर्मूला है, ये समझाओ मेरे को, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा हूं, राइट। लेकिन इतिहास गवाह है, कभी भी किसी पढ़े लिखे ने एमएलएम में इतिहास नहीं बनाया। यस, बिल्कुल इतिहास गवाह है। तो यानी कि आप लोग अगर ये सोच रहे हो कि आज मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, मेरे को अंग्रेजी नहीं आती है, तो ये आपकी सबसे बड़ी वीकनेस नहीं है, ये आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। यह सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है कि आप ज्यादा पढ़ा है, क्योंकि लाइफ में कम कंफ्यूजन है। प्रेम जी को सुनो, कभी भी जिंदगी में उन्होंने तुलसी के बारे में, एलोवेरा के बारे में किसी ने भी आईएमसी में उनको सुना भी नहीं होगा बोलते हुए। सुना है किसी ने? ऐसा कोई है व्यक्ति कभी उनको प्रोडक्ट के बारे में बात करते हुए? नहीं। इसीलिए नंबर वन पे हो, इसीलिए।
और हम जा जाके डॉक्टर बने, सर बताओ आईसीयू में पेशेंट बैठा है, क्या दूँ मैं? डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, उसका इनसे बताओ क्या दूँ मैं? हम डॉक्टर बनने की कोशिश करते हैं। तो आपको समझना पड़ेगा पैसा कहाँ पे है, क्यों वो नंबर वन है, आपको वही समझ में आने लगेगा अभी आने वाली पीपीटी में। सॉरी, ओवर ज्ञान पे एक स्टोरी थी मेरे पास, यस, एक स्टोरी के माध्यम सुनना चाहोगे? यस, क्योंकि ओवर ज्ञान की स्टोरी बहुत अच्छी इंप्लीमेंट करती है। सऊदी अरेबिया, आप लोग सब जानते हैं सऊदी अरेबिया में रूल्स बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं। वहाँ पे एक ओवर ब्रिज, ब्रिज बना काम कर चल रहा था, ब्रिज कोलैप्स हो गया। वहाँ के रूल्स के हिसाब से जुम्मे की नमाज के बाद उनको एग्जीक्यूट किया जाता है। तो तीनों इंजीनियर्स को बुलाया गया, जुम्मे की नमाज के बाद तीनों को खड़ा किया गया कि भाई तुम्हारा you are found guilty, कोई नहीं, तुमको अभी मरना है, तो तुमको अभी क्या करेंगे हम लोग, वो जो मशीन होती है ना आरी जो काटते हैं लकड़े को, क्या बोलते हैं उसको, आरी, आरी। तो अब तुम्हारा गर्दन यहाँ पे रख के उस आरी से तुम्हारी गर्दन को उड़ा दिया जाएगा, ठीक है, चलो तैयार हो जाओ। तो पहले इंजीनियर को बुलाया गया, उसके मुँह का एकदम काला कपड़ा रखा गया, उसको रखा गया। अब मशीन चलने लगी, यहाँ के रुक गई, उसको निकाला, वल्लाह मरहबा मरहबा, जाओ बच्चा, तुझ पे अल्लाह बहुत मेहरबान है, तुझ पे अल्लाह बहुत मेहरबान है, जा तुझे बख्श दिया, खत्म। दूसरा आया, उसको भी काला कपड़ा पहना है, उसका चालू हुआ मशीन, यहाँ आके फिर रुक गया। बताए मरहबा मरहबा वल्लाह, क्या बात है, आज अल्लाह तुम्हारे पे भी मेहरबान है, जा तुझे भी बख्श दिया। अब तीसरा ओवर ज्ञानी खड़ा था वहाँ पे, तीसरा इंजीनियर, अरे ओ शेख, क्या मरहबा, क्या अल्लाह की मर्जी, वो देख तेरा जो मशीन है ना उसका एक नट ढीला है, साला देख साला नट ढीला है, क्या मरहबा कर रहा है। अब उसका नस टाइट कर दिया। और तीसरी किसकी बारी थी? उसी की बारी थी, कट गया। यस, ओवर ज्ञान, ज्ञान हम सबके पास है, ज्ञान हम सबके पास है, उसको इस्तेमाल कहाँ पे करना है ये आपको समझना पड़ेगा, उसके लिए ट्रेनिंग लगती है। वरना हम लोग का ना दूसरे के फटे में टांग बहुत अड़ाते हैं। तो आपको समझना पड़ेगा ज्ञान सबके पास है, लेकिन ज्ञान से आदमी टॉप नंबर वन पे नहीं चलता है ना। ज्ञान वाले कितने लोग पड़े हैं, लेकिन अगेन मैंने कहा देखो टॉप नंबर पे वो कोई पढ़ा लिखा, हम लोग जो बोलते हैं ना बैच, ये बड़ा एकदम एमबीए वाला कभी भी नहीं आएगा। तो ये ओवर ज्ञान का साइड इफेक्ट, ओवर ज्ञान का साइड इफेक्ट भी उसको मान सकते हैं। यस, क्या ये काश सुपरस्टार बंद नहीं हुआ होता तो आज मैं क्राउन प्रेसिडेंट बनता, काश ईगल बिल नहीं बंद हुआ होता, काश बिजनेस वॉल्यूम ट्रांसफर अभी भी चल रहा होता, काश, हाँ काश जीएसटी नहीं लगता साला तो मेरा बिजनेस नहीं गिरता, काश ये नहीं हुआ होता, काश क्यूआर स्कैन नहीं हुआ होता तो मेरा सेमिनार हिट हो गया होता, काश, है ना, काश। बहुत अच्छे ताली हो जाए फिर। काश वर्ड है ना हमेशा, तो इस पे मैं आपको छोटा सा दो मिनट का वीडियो जरूर दिखाऊँगा। काश, ये काश ही हमें आकाश छूने से रोकता है।
यस मिस्टर हेनरी फोर्ड ये इमेज आप देखिए, क्योंकि हम लोग कई बार हमारा हमारा समय कहाँ पे वेस्ट करते हैं, आपको समझना पड़ेगा। आईएमसी बिज़नेस में सभी लोग चाहते हैं ना करोड़पति क्लब में आना? कितने लोग चाहते हैं करोड़पति क्लब में आना? यस तो करोड़पति क्लब आने का अगर मूल मंत्र मैं आपको दूँ, आपको कहाँ पे काम करना है? यहाँ पे यानी कि कहाँ पे आपको आपका समय इन्वेस्ट करना है? क्योंकि जब हम समय इन्वेस्ट करते हैं तो रिटर्न्स भी आता है। तो आपको करोड़पति क्लब में अगर आना है तो आईएमसी का जो प्लान में जो मेन पैसा, कई बार कई लीडर बोलते हैं ना कि यार साला मेरा बिज़नेस वॉल्यूम तो दबा के जाता है, लेकिन जरा पे आउट नहीं आता मेरे को। तो आपको समझना पड़ेगा पे आउट बढ़ाने के लिए आपको काम कहाँ पे करना पड़ेगा। इसमें काम आपको जैसे कहते हैं ना कि गधा और एक घोड़ा, गधा और घोड़ा, हम हमारा समय, हम हमारा समय ज़्यादातर कहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। ये जो सच्चाई है 99% लीडर जो करते हैं, हम अपना ज़्यादा समय हमारे वीकर लेग्स पे काम करते हैं। एम आई राइट? सही पकड़े ना? सभी लोग वीकर लेग, आपको समझना पड़ेगा एक बेसिक बात, वीकर लेग वीकर क्यों है? वो वीकर पैदा हुआ है, वीकर है, वीकर रहेगा और वीकर ही मरेगा। बिल्कुल, क्योंकि अभी अभी किसी को पर्सनल मत लेना, मैं आपको खाली मैसेज दे रहा हूँ। वीकर में जो है ना गधे का डीएनए है और आप गधे को घोड़ा बनाने की कोशिश कर रहे हो जो बन नहीं सकता, क्योंकि जो घोड़ा है वो घोड़ा ही रहेगा। आप देखो, आपका घोड़ा जो होगा, घोड़े को भागने के लिए मोटिवेट नहीं करना, उसको खाली अब देखो जब जॉकी, घोड़ा अपने दम से नहीं भागता, उसके ऊपर सिर्फ़ जॉकी कुछ ना कुछ आ आ आ एक्शन पेन वगैरह। घोड़े में हॉर्स पावर वो अपने आप इनबिल्ट होता है, इनबिल्ट। मैं हमेशा एक एग्जांपल देता हूं ना कि तीन तरह के लीडर्स होते हैं। पहला लीडर मुर्गी की तरह होता है, मुर्गी की तरह। हमारे जो पावर लेग होते हैं ना सबके, वो मुर्गी की तरह। मुर्गी क्या करती है? बिना बोले अंडा दे देती है, बिना बोले। आपके पावर लेग्स को आपको फोन भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप शायद पूरे पावर लेग्स को महीनों महीनों बात भी नहीं करते होंगे। देखो प्रेम जी ज़िंदगी में बात नहीं करते मेरे साथ, ना मैं अख्तर जी से करता हूं कभी, है ना। हम लोग एक दूसरे से बात भी नहीं करते, लेकिन बिना बोले करोड़ों रुपए का बीवी दे देते हैं उनको। देखो करोड़ों बीवी मिल जाता है उनको। मुर्गी कैटेगरी वाले हम लोग सब, बिना बोले अंडे, पावर लेग, यानी कि लीडरशिप बोनस का मेन गेम आईएमसी बिज़नेस प्लान का। बड़ा पैसा चाहिए, लीडरशिप बोनस पे काम करना है। लीडरशिप बोनस केवल कौन सा लीडर देगा? पावर लेग। और हम पावर लेग पे ही काम नहीं करते, हम वीकर के पीछे पड़े रहते हैं। तीस हज़ार के लिए उसको दुनिया भर के मोटिवेट करते रहते हैं कि हमारा तीस हज़ार आ जाए। अरे तीस हज़ार आ भी गया, तीस हज़ार से लीडरशिप कितना मिल जाएगा? पंद्रह सौ। तो पे आउट कितना बढ़ेगा? छह हज़ार मात्र। आप समझो कहाँ पे टाइम वेस्ट कर रहे हो? गधों पे।
बिल्कुल। लीडरशिप बढ़ाने का गेम है IMC business plan. Leadership bonus power legs पे ज़्यादा से ज़्यादा आपके विड्थ में पाँच लेवल डेप्थ तक काम करना है, क्योंकि हमको गधे को घोड़ा नहीं बनाना है। दूसरी कैटेगरी होती है गाय, उनके अंदर पोटेंशियल तो बहुत होता है लेकिन निकालना पड़ता है। गाय खुद से दूध कभी नहीं देती, निकालना पड़ता है, मुर्गी की तरह नहीं है, राइट। पोटेंशियल सब होता है उनके पास लेकिन निकालना पड़ता है। और तीसरी कैटेगरी जिसपे आप लोग सब काम कर रहे हो, बैल कैटेगरी। बैल कैटेगरी, उसको आप याद करें, जितने भी टॉप लीडर बैठे होंगे, इन्होंने अगर इनको पूछो ना, इनका इंटरव्यू जब भी आएगा इनको पूछना दुनिया में इन्होंने सबसे ज्यादा समय कहां पे लगाया है, इनको पता चल जाएगा ज्यादा से ज्यादा समय उसी लेग पे लगाया होगा, ज्यादा से ज्यादा पैसा भी उसी लेग पे खर्चा किया होगा, ज्यादा से ज्यादा वो मोटिवेशन सेमिनार दुनिया भर का खर्चा उसी लेग पे किया होगा, लेकिन बैल तो बैल ही रहेगा। क्या बैल से दूध निकल सकता है? ये लोग कोशिश कर रहे बैल से दूध निकालने का, साइंस को फेल करना है मेरे को, हो नहीं सकता, राइट। तो आपको समझना पड़ेगा, इन्वेस्ट योर टाइम वाइजली. ये जो गधे कैटेगरी के लोग हैं ये गधे ही रहेंगे, नए घोड़ों को लाओ, रेस घोड़े जिताएँगे आपको, राइट, गधे नहीं। तो गधों के पीछे अपना टाइम बर्बाद मत करो। You invest your time with the leaders who deserve your time. It's कहते हैं ना, matter of demand versus deserve. कई लीडर नहीं आपके टीम में टाइम मांगते हैं, सर टाइम नहीं देते, मेरा अपलाइन टाइम नहीं देता, डिमांड डिमांड डिमांड, वो बिजनेस वॉल्यूम कुछ नहीं आएगा। और एक होता है जो बिना बोले आपको टाइम देते हैं, बिना बोले आपको वॉल्यूम देते हैं, दे डिजर्व योर टाइम. तो आपको डिजर्विंग लेग पे काम करना है, ना कि डिमांडिंग लेग पे, राइट। हेनरी फोर्ड की वो देखो, उधर एक आदमी सोया हुआ है, सोए हुए को ना हम बड़े आराम से जगा सकते हैं, लेकिन जो सोने की एक्टिंग करता है उसको उठाया जा सकता है क्या? देखा होगा ना आपने बचपन में आपने किया होगा ना ट्रिक्स, स्कूल नहीं जाना है, होमवर्क नहीं करना है, आंख जानबूझ के बंद करे, उसको कोई उठा नहीं सकता। तो ये हम लोग भी ऐसे, ये जो इनको तो उठा सकते हैं हम लोग, चलो जिनके लाइफ में कुछ है उनको मोटिवेट कर सकते हैं, लेकिन जिनके लाइफ में कोई लक्ष्य नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, कोई फायर नहीं, कोई पैशन, कोई पर्पस नहीं है, उनको उठा नहीं सकते। उस पर एक कहानी है मिस्टर हेनरी फोर्ड की। हेनरी फोर्ड को जानते हैं सब लोग? Yes, Henry Ford, Henry Ford, Ford company का मालिक। अमेरिका में उनका एक सेमिनार था, सेमिनार था, सेमिनार तीन बजे का था, दो बजे होटल से निकल रहा था, अपनी इक्कीसवीं फ्लोर होटल से देखा उसने, बोला सेमिनार में जाने से पहले मैं फूल ले जाता हूं। तो नीचे बैठा फुटपाथ पे देखा एक आदमी ऐसे ही मस्त सो रहा था दोपहर को, फूल लगाए हुए थे उसने, फूल लगा के मस्त सो रहा था। तो वो नीचे गया, तो उसको फूल की जरूरत थी, वो गया, बोला भाई साहब फूल दे दीजिए। उसने फूल दिया, चुपचाप फिर सो गया। अरे भाई साहब ये क्या कर रहे हो आप, आप इतनी दोपहर को सो रहे हो? बोले क्या हुआ? अरे बोलते आप इतना भरा भरा मार्केट है, आप चिल्लाओ चिल्लाओ ताकि कस्टमर और नहीं चाहिए आपको।
कस्टमर आ जाएँगे तो क्या होगा? क्या होगा आएँगे तो? अरे आएँगे तो तुम्हारा धंधा बढ़ेगा, तुम्हारा बिज़नेस बढ़ेगा। अच्छा बिज़नेस बढ़ गया तो? अरे तुम ये जो ये जो रास्ते पे लगाए हुए हो, एक बढ़िया सा आप ठेला लेके काम कर सकते हो। अच्छा चलो ठेला भी ले लूँगा मैं, उससे क्या होगा? अरे उससे तुम्हारा बिज़नेस बढ़ेगा, उससे तुम एक छोटी सी दुकान ले सकते हो। वो तो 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 करता गया, बोले उसके बाद क्या होगा? उसके बाद तुम बड़ी शानदार डिपार्टमेंटल स्टोर खोल लोगे। हाँ फिर? अरे उससे दो तीन chain of outlets, chain of franchisee, चलो वो भी आ गए। तो अरे उसके बाद क्या? उसके बाद तो आराम। तो मैं क्या कर रहा हूँ? साला इतना डांस करने के बाद भी करना क्या है? आराम। तो मैं क्या कर रहा हूँ? चल हवा आने दे इधर से, निकल। हम लोग मोटिवेट करते हैं ना हमारे डाउनलाइंस को, ये करेगा वो करेगा, तेरी मर्सिडीज आ जाएगी, टाइम फ्रीडम, तुझे टाइम फ्रीडम मिल जाएगा, तू भी ओझा जी की तरह हेलीकॉप्टर खरीदेगा। क्या हो जाएगा हेलीकॉप्टर खरीदूँगा तो? बस तो आप समझना पड़ेगा, इसको उठा सकते हैं, लेकिन जो एक्टिंग कर रहा है, देख रहा है एमसी को ग्रो करते हुए, देख रहा है सब कुछ, डायरेक्ट सेलिंग के लॉ आ गए, आने वाले तीन सालों में आईएमसी का हाथ कोई पकड़ नहीं सकता, फिर भी आंख जानबूझ के मीच के बैठा है। उसको आप कभी भी मोटिवेट मत करने जाइए। वो भी ऐसे हेनरी फोर्ड का एग्जाम्पल हमेशा लाइफ में याद रखना। इन लोगों को आप सर्टिफिकेट दिखा दो, इनको डेमोन्स्ट्रेशन दिखा दो, प्लान दिखा दो, करोड़ों रुपया पेपर पे सब कुछ दिखा दो, फिर भी आपको ज्वाइन नहीं करेंगे। खाली आपको आइडेंटिफाई करना आना पड़ेगा, right? So don't waste your time. जो कहते हैं ना, जो एक्टिंग कर रहे हैं सोने की, हम लोग यहाँ पे क्यों हैं? नेटवर्क मार्केटिंग में, डायरेक्ट सेलिंग में, सेल्समैन बनने के लिए। सेल्समैन बनना है किसी को? नो, क्योंकि मेरी लास्ट स्लाइड है। सेल्समैन नहीं बनना है, लेकिन हम बन क्या रहे? सेल्समैन। जाते हैं, जाते ही तुरंत प्रोडक्ट की बातें, कोई हाय हेलो कहां से, कोई इंट्रोडक्शन नहीं, जाते ही सारा जेब से प्रोडक्ट निकालते हैं। ये हमारा तुलसी, दुनिया का सबसे बड़ा तुलसी, दुनिया का सबसे पेटेंटेड। अरे भाई काय की तुलसी, तू कौन? काय की तुलसी? मतलब कोई जान भाई, कोई कनेक्शन नहीं लगाया, सीधा जाते ही आप अटैक करते हो। ऐसा कौन करता है? सेल्समैन। सेल्समैन। हम सेल्समैन बनने नहीं आए। क्या हम यहां पे जॉब करने के लिए आए हैं? नो। डॉक्टर्स बनने के लिए आए हैं? नो। लेकिन हम क्या कर रहे हैं? हम क्या कर रहे हैं यहां पे? कड़वा सच आज इस प्लेटफॉर्म से बताऊंगा मैं आपको, जो हम लोग सबसे बड़ी गलती आईएमसी वाले कर रहे हैं। आज एक पढ़ा लिखा डॉक्टर सात साल आठ साल फॉरेन में डिग्री प्रैक्टिस पोस्ट ग्रेजुएशन, उसकी सर्जरी सर्जरी की डिग्री लेके आया है, एफआरसीएस लंदन। ये डॉक्टर भी इतने सालों सर्जरीज करने के बाद, प्रिसिशन लेने के बाद भी जब अपना हॉस्पिटल खोलता है और आप अपने फादर या मदर को लेकर जाते हो अस्पताल के अंदर, ऑपरेशन थिएटर के अंदर, ऑपरेशन थिएटर में लेके जाने से पहले भी वो वेल ट्रेन्ड डॉक्टर अमेरिका से सीखा हुआ भी आपसे कुछ ना कुछ लिखवाता है। क्या लिखवाता है ओटी से पहले? के तू अंदर लेके जा रहा है, मेरी गारंटी नहीं है, क्योंकि मैं तो आज भी प्रैक्टिस कर रहा हूं। डॉक्टर तो सारा जिंदगी में प्रैक्टिस ही करता है, प्रैक्टिस ही करता है, तो मतलब वो तो जिंदगी फिर भी अब से लिखवाता है। Well trained doctor, surgery degree holder, वो भी कभी गारंटी वर्ड नहीं यूज करता। हम क्या करते हैं, साला आईएमसी में जुड़ते ही तू शुगर ले रहा है, तू बंद कर तेरी एलोपैथी की गोली, मैं गारंटी लेता हूं। तू एलो मुक्ता ले, तेरा बीपी भाग जाएगा, साला मैं गारंटी लेता हूं। ये झोला छाप डॉक्टर्स करते हैं। आप समझो, अगर कोई वेल ट्रेंड डॉक्टर होगा, ऐसी बढ़ चढ़ के क्लेम्स नहीं करना है आपको। कभी भी एक डॉक्टर जो वेल ट्रेंड होगा उसको पता है गारंटी नहीं ले सकते हम लोग, हमें नहीं पता हमारा पेशेंट वो कितना दारू पीता है, कितना सिगरेट पीता है, क्या लाइफस्टाइल है साला, कितना ड्रग एडिक्ट है, हमको नहीं मालूम। इसीलिए कई बार हम केसेस आते हैं ना, सर उसको एक बूंद तुलसी दिया उसको चक्कर आता है, हमें नहीं पता तुलसी पीने से पहले कहीं ड्रग पी के आया है, कहीं दारू पी के उसके बाद उसने पिया है। आपको समझना पड़ेगा, बढ़ चढ़ के क्लेम्स मत करो। समझ में आ रहा है? यस, तो आपको समझना पड़ेगा। और हम बढ़ चढ़ के गारंटी वर्ड यूज करते हैं, हमारे प्रोडक्ट्स में इतना दम है सारा सब ठीक हो जाएगा। अच्छी बात है, अच्छी बात है, आयुर्वेदा जिंदाबाद है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई भी पैथी मुर्दाबाद नहीं है, ये हमको समझना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग, ये आपको समझना पड़ेगा। हाँ, हम लोग क्या कहते हैं, नहीं नहीं आयुर्वेदा सब कुछ, ऐसा नहीं हो सकता friends. All pathy with due respect, all pathies, क्योंकि हम लोग यहां पे एक जिम्मेदार नागरिक, एक बहुत अच्छी कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे हो। कभी भी स्टेज से उल्टा पलटा बात मत करिए, because you are IMC का चेयरमैन, जो डॉक्टर अशोक भाटिया ने खुद की पदवी आपको दी है। आपका यहां से कोई भी गलत स्टेटमेंट आपको मुसीबत में ला सकता है, राइट? बढ़ चढ़ के बातें नहीं करना है, तो ये आपको मैं एक बहुत बढ़िया एडवाइस दे सकता। तो कभी भी don't try to be doctors, right? Doctors बने हैं, डॉक्टर्स मतलब डॉक्टर्स कभी गारंटी वर्ड नहीं यूज करते, यानी कि ये वर्ड के लिए मैंने बोला डॉक्टर नहीं बनना है, राइट? तो हम यहां पे क्या बनने आए हैं, क्या बनना है? एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योर, बिजनेसमैन नहीं, एंटरप्रेन्योर, राइट? इतना सब कुछ क्यों? उस एक पल के लिए। देखा अभी तालकटोरा में क्राउन प्रेसिडेंट का सेलिब्रेशन चार साल बाद, यानी कि इस लम्हे के लिए, वो लम्हे के लिए अगर आपको जीना है कि वो लम्हा आप इमेजिन करो, जैसे अख्तर जी ने कहा ना, विजुअलाइजेशन, विजुअलाइजेशन आपको विजुअलाइज करना पड़ेगा। आप जो भी चाहते हो सुबह उठ के आपको वो विजुअलाइज करना पड़ेगा। विजुअलाइजेशन में बहुत बड़ी ताकत है। शिवकांत जी ने कहा राइट ऑन पेपर, क्योंकि दुनिया इतिहास गवाह है, ओनली टू परसेंट पीपल जिन्होंने भी अपने लक्ष्य रखे हैं वो एक्चुअल में बाहर ला पाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने लक्ष्य को लिख के रखा। दुनिया में एक भी इमारत ऐसी नहीं है जो पहले पेपर पे आए हुए बिना बाहर आ गई हो। और हम सब हमारे प्लान्स गोल्स यहां रखते हैं।
यहाँ कभी नहीं रखना है। आपका जो भी सपना, आपका जो भी लक्ष्य है, उसको पेपर पे रखो। दुनिया में सिर्फ़ दो परसेंट लोग हैं जो अपने लक्ष्य जो बोलते हैं ना, वो पूरा करते हैं। वो उन्हीं लोग पूरा करते हैं जो लोगों ने अपने गोल्स लिख के रखे हैं। अगर आपके गोल्स यहाँ पे फ्रेंड्स, वहाँ से हटा के उसको पेपर पे, ब्लू प्रिंट पे उसको लाइए, क्योंकि हमारे, हमने जो लक्ष्य तो लिया है 2019 तक का 1000 करोड़, हम लोग यहाँ पे आज चार से 500 लोग हैं, हज़ार लोग केवल पूरे आईएमसी में हम लोग हज़ार लोग को ढूंढ सकते हैं। टोटल हम लोग मिला के हज़ार एक्टिव लोग, हज़ार लोग यदि एक एक करोड़ बीवी का टारगेट ले, कितना? एक एक करोड़। देखो आपको अभी अभी आपको मैं ऐसा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टारगेट नहीं दे रहा हूँ, ऐसे टारगेट जो अभी अभी इसी वक्त चल रहे हैं कंपनी में। धर्मेंद्र जी आपका कितना वॉल्यूम आता है? सात करोड़। एक बार ताली हो जाए, सात करोड़ आ रहा है। अजय मान जी आपका कितना आ रहा है? नौ करोड़ पर मंथ, नौ करोड़ आ रहा है। प्रेम जी आपका कितना आ रहा है? छह करोड़ पर मंथ। मतलब ये जितने भी जितने भी डॉक्टर अख्तर, कुणाल जी, जसवीर जी, सबसे ज्यादा जसवीर जी का, आप सोचो यहाँ पे मैं कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या हवा में नहीं बात कर रहा हूँ, मैं जो टारगेट लेके चला हूँ per month one C R BV only, जो आज यहाँ पे हकीकत में कई लोग क्या आ रहे हैं, मात्र एक हजार लोग अगर हम लोग ताकत लगाएँ और सिर्फ टारगेट लेके आज यहाँ से जाएँ कि मेरा पर मंथ बीवी एक करोड़ होगा, तो कितना वॉल्यूम हुआ महीने का? एक हजार करोड़। एक करोड़ बीवी के लिए काम करना है। क्या लगता है डिफिकल्ट है टारगेट? नहीं, उसके लिए प्लानिंग चाहिए। प्लानिंग यानी कि आपका जो अपलाइन, ये जितने भी यहाँ बैठे हुए crown president, president, crown ambassador, जो आज ये वॉल्यूम पार कर चुके हैं, उनसे बैठ के प्लानिंग करिए। आप बता रहा हूं ना, वन थाउजेंड करोड़ हमने जो लिया है साल का, मैं आपको बता रहा हूं साल का नहीं, हम उसको महीने में भी पूरा कर सकते हैं। यस, पागल, क्योंकि पागल तो लोग मुझे बोलेंगे ही, साला ये तो साल का लिए तो एक महीने का बोल कर गया, पागल तो हुई ना। यस, पागल लोग ही इतिहास रचने वाले हैं। ये होगा, एक दिन जरूर होगा। तो फ्रेंड्स बहुत मजा आया। मेरी तहे दिल से इच्छा रहेगी, तहे दिल से ऊपर वाले से मेरी दुआ यही रहेगी कि आप सभी लोग, सभी लोग एक वक्त ऐसा आए कि ये पूरा हॉल क्राउन प्रेसिडेंट से भर जाए। Yes, yes, so thank you, God bless you all, thank you.